नमस्कार, स्वागत है आप सभी का History 360 चैनल में। मैं रवि कुलरिया हिस्ट्रिक्स राजस्थान से। आज के इस वीडियो में मैं रिव्यू करूंगा Nath Publication की ओर से आने वाली आधुनिक विश्व इतिहास नामक इस किताब का, जिसको लिखा है राम सिंह सरावग और जेपी सैनी ने। बात करेंगे इस वीडियो में किस प्रकार की किताब है, कौन-कौन से आधुनिक विश्व इतिहास के टॉपिक्स को ये कवर करती है, किन एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट हो सकती है, इसकी अच्छाइयाँ क्या है, इसकी कमियाँ क्या है।
तो ये किताब है, लेखकों के नाम यहाँ दिए गए हैं, Nath Publication की ओर से ये आती है। आधुनिक विश्व इतिहास की ये किताब है। राम सिंह सरावग, जेपी सैनी, दोनों का यहाँ पर परिचय दिया गया है। फिक्स रेट इसका 220 लिख रखा है। हो सकता है कोई इलाकों में आपको 5 10 20 रुपये कम में भी मिल जाए। ऑनलाइन आप ट्राई करेंगे तो आपको 180 रुपये के आसपास, 185, 175 इस प्रकार से कुछ वेबसाइट पे मिल जाएगी। हालांकि आपके एरिया के दूरी के हिसाब से आपको 50, 60, 70 रुपये तक का डिलीवरी चार्जेस लग सकते हैं। तो उसके बारे में मैं लिंक्स वगैरह आपको डाल दूंगा। यदि आपको ये किताब पसंद आती है तो आप वहाँ से बाय कर सकते हैं, यदि आपको ऑफलाइन नहीं मिलती है तो। फिर उसके बाद में मैं इसकी अनुक्रमणिका दिखाते हुए बताता हूँ आपको। 225 पेज की ये किताब है और चूंकि आधुनिक विश्व इतिहास की किताबें सामान्य तौर पर यूरोप में पुनर्जागरण से ही शुरू होंगी, क्योंकि यही आता है पहला टॉपिक, फिर धर्म सुधार आंदोलन, और उसके बाद में आप देख सकते हैं औद्योगिक क्रांति, अमेरिका का स्वतंत्रता आंदोलन, फ्रांसीसी क्रांति, नेपोलियन बोनापार्ट वगैरह, ये आप टॉपिक देख सकते हैं। मैं इसका इंडेक्स आपको दिखा देता हूँ। ये बहुत ज़रूरी पार्ट होता है इंडेक्स, क्योंकि ज़रूरी नहीं कि सभी विद्यार्थी राजस्थान से ही हों, और भी बहुत सारे स्टेट के विद्यार्थी देखते हैं, क्योंकि लेखक राजस्थान के हैं, खासतौर से उनका फोकस रहा है राजस्थान के एग्जाम का जो सिलेबस है, पीजीटी का हो चाहे असिस्टेंट प्रोफेसर का हो, उसके अकॉर्डिंग बुक लिखने का। तो दूसरे स्टेट के एग्जाम जो हैं या सेंटर के जो एग्जाम हैं उनमें आपके टॉपिक मैच करते हैं नहीं, वो आप इंडेक्स देखकर ही पता लगा सकते हैं। तो आप इसका इंडेक्स देख सकते हैं। और सोवियत संघ का विघटन और शीत युद्ध के अवसान के साथ लास्ट में इसका ये टॉपिक्स 225 पेज पर खत्म हो जाता है। अब जैसे पहला टॉपिक है यूरोप में पुनर्जागरण, तो बिल्कुल क्लियर कट आपको बताने की कोशिश करूंगा, जिससे आप एक आपका समझ बन जाए कि किताब कैसी है और कहाँ तक आपके लिए उपयोगी साबित हो सकती है। पहले कुछ इसकी अच्छाइयों की बात करेंगे, फिर इसकी कमियों की बात करेंगे और फिर लास्ट में मैं अपना कंक्लूजन दूंगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यदि आपने पहले कभी Nath Publication की किताबें देखे होंगी तो इसी प्रकार का इनके ये Nath Publication की किताबें आती हैं। थोड़ी सी आप कहेंगे तो वन लाइनर अप्रोच अप्रोच आपको देखने को मिलती है, बहुत ज़्यादा डिटेल की बजाय फैक्ट बेस्ड पुस्तकें इनकी ज़्यादा आती हैं। तो कुछ इसी प्रकार का आपको यहाँ पर देखने का मिलेगा। ये पुनर्जागरणकालीन जो कला वगैरह है और है, ये तो मेरे वाले फॉन्ट में ध्यान मत देना, मैंने अपने हिसाब से कुछ इसमें देखने की कोशिश की थी। मतलब मैं ये देखना चाह रहा था कि कहाँ तक डीप गई है ये किताब। वो मेरा एक किताब देखने का तरीका है, मैं किसी किताब में कुछ टॉपिक्स ये ज़रूर देखता हूँ पढ़ने के बाद में कि वो कितनी डीप है और कहाँ तक कवर करती है। तो उस तरीके से मैं बात करूँ तो ये किताब कम से कम राजस्थान में जो एग्ज़ाम हो रहे हैं फर्स्ट ग्रेड के या असिस्टेंट प्रोफेसर के, उस तरह के एग्ज़ाम्स को अच्छे तरीके से कवर करती है। हालांकि यदि इसमें और ज़्यादा इफेक्ट डाले जाएं तो हो सकता है वो जो एक आध क्वेश्चन मिस रहने की संभावना रहती है वो भी ये कवर कर लेती, लेकिन उससे किताब काफ़ी कठिन हो जाती है और उसको याद रखना काफ़ी मुश्किल हो जाता है।
तो उस प्रकार की किताबें भले ही देखने में अच्छी लगे, लेकिन वो रिकमेंड मैं भी नहीं करता, क्योंकि फिर इतनी ज़्यादा डिटेल हो जाती है कि आपका सिर्फ मन का वहम ही ये होता है कि हमने बहुत कुछ पढ़ लिया, लेकिन वो आप एग्ज़ाम में याद नहीं रख पाते। आपने इंडियन हिस्ट्री में भी इस प्रकार की कई किताबें देखी होंगी जो सामान्य तौर पर हम कम से कम पीजीटी के एग्ज़ाम के लिए रिकमेंड नहीं करते। फिर देखिए यूरोप में धर्म सुधार आंदोलन, मैं इसका हर टॉपिक आपको नहीं दिखाऊंगा क्योंकि सारा ही फिर डिस्क्लोज करना ठीक नहीं है। मैं आपको इसको कुछ मुख्य मुख्य टॉपिक दिखाता हूँ, जैसे फ्रांस की क्रांति मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पे। तो यहाँ पर देखिए फ्रांस वाला ही चल रहा है शायद ये, हम्म, ये फ्रांस के टॉपिक आप देख सकते हैं। तो आपको बहुत सारी सारणियाँ मिली हुई, बनी हुई मिलेंगी इसके अंदर। टॉपिक वाइज ये इस प्रकार से आपकी अलग-अलग फैक्ट के लिए अलग-अलग, ये मैं कह रहा हूँ कि वन लाइन अप्रोच है। जैसे यहाँ पर भी ये प्रमुख कथन और नारे आ गए, किसी की कोई किताबें हैं, किसी की कोई चित्रकला में मूर्तियाँ हैं, किसी के कुछ जो भी है, तो वो सारी आपको सारणियाँ बनी हुई मिल जाती हैं, तो उससे थोड़ी सी आसानी होती है। अब देखिए चूँकि विद्यार्थियों के वो प्रश्न रहेंगे उसको मैं यहीं पे डील करने की कोशिश करता हूँ। जैन एंड माथुर की किताब बहुत ही लंबे समय से स्टूडेंट पढ़ते आ रहे हैं, चाहे वो सिविल सेवाओं की बात हो, चाहे वो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन वाले एग्जाम की बात हो, वो किताब बहुत अच्छी है, लोग पढ़ते आ रहे हैं। पिछले कुछ वर्षों से हमने ट्रेंड देखा कि विद्यार्थियों का रुझान अरविंद भास्कर की किताब की ओर हो गया था मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन एग्जाम को लेकर, जो कि बहुत अच्छी किताब थी और फैक्ट्स को जिस तरीके से डील करती थी, ऑल इंडिया में कोई दूसरी किताब हिंदी मीडियम में उस प्रकार से डील नहीं कर पाती थी और उसके कारण वो किताब काफ़ी प्रचलित रही। उस किताब का रिव्यू करते समय भी मैंने आपको एक बात बताई थी कि इस किताब में एक कमी है कि ये किताब में आपको जो फैक्ट्स हैं वो सारणीबद्ध किए हुए या अलग-अलग इस प्रकार से मेंशन किए हुए नहीं मिलते हैं, जिसके कारण थोड़ी सी हमें मुश्किल होती है। यहाँ पर भी एक बात आप देख सकते हैं, मैं इसकी कमियों में जब चर्चा करूंगा तो आपको बताऊंगा कि जो फैक्ट हैं वो फैक्ट मैं ये कहूँगा कि लगभग फैक्ट तो इसमें डाले ही गए हैं जो कि राजस्थान के कम से कम जो एग्जाम है उनको जो डील करते हैं, लेकिन उनमें भी आपको ये पता नहीं चलता कि लेखक के नज़रिए से कौन सा ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कहीं-कहीं जो आपको हाईलाइट जो देखने को मिलती हैं कई बुक्स में, उस प्रकार का इन्होंने यहाँ पे नहीं दिया है। सबको इक्वल सा रखा गया है, मतलब उनके फॉन्ट वगैरह से आपको ये अंदाज़ा नहीं होगा कि ये पॉइंट है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये पॉइंट कम इंपॉर्टेंट है। तो एक जो आप नोट्स वगैरह में अंडरलाइन करते हैं वैसा कुछ नहीं है। लेकिन किताब बहुत ज़्यादा बड़ी नहीं है, 225, लेकिन इसकी आप पेज संख्या देखेंगे तो इतनी बड़ी नहीं लगती, लेकिन इसकी जो पेज की साइज़ है वो नॉर्मली आप जो गाइड्स वगैरह पढ़ते हैं उस गाइड के टाइप का पेज है इसका, मतलब थोड़ा सा उससे 10% छोटा मान सकते हैं, लेकिन जो छोटी बुक्स आती हैं उस टाइप का नहीं है, बड़ी किताब है ये, शायद आप फील भी कर पा रहे होंगे वीडियो के माध्यम से। अब इसके मैं साथ साथ में आपको कुछ टॉपिक्स भी दिखाना चाहूँगा ताकि आप आ, ये मैं भूल जाता हूँ, कई बार बात करने लग जाता हूँ तो, तो ये जैसे रूस की क्रांति है, ये आप देख सकते हैं, यहाँ पर ये सारणियाँ मिलेंगी। अब मैं इसमें फैक्ट नो डाउट बहुत अच्छे तरीके से कवर किए गए हैं और अच्छे तरीके से उनका प्रेजेंटेशन भी किया गया है, ये भी बहुत अच्छी बात है। गलतियों की बात करें तो प्रथम दृष्टया इसमें गलतियां दिखाई नहीं देती। बाकी बहुत ज़्यादा यदि हम डीप जाएंगे तो निश्चित रूप से हर तारीख का मिलान करेंगे, हर फैक्ट का मिलान करेंगे तो कहीं ना कहीं निकल आती है, लेकिन वो उससे कोई बच भी नहीं पाता। अब मैं इसकी अच्छाइयाँ तो मैं आपको बता ही चुका हूँ कि इस ये फैक्ट को बहुत अच्छे तरीके से कवर करती है। इसके अलावा अच्छे तरीके से फैक्ट का प्रेजेंटेशन भी है तो आपको पढ़ने में आसानी भी होती है। और इसकी मैं कमियों की बात करूं तो आपको बताना चाहूँगा कि एक तो मुझे ये लगा कि इसके जो कई शब्द होते हैं कि आप वर्ल्ड हिस्ट्री में देखते हैं कि कई बहुत सारे कठिन शब्द आते हैं, इंग्लिश के भी होते हैं, वो फ्रेंच होते हैं, वो इटालियन होते हैं, वो जर्मन भी होते हैं, वो डच भी होते हैं, तो उनका प्रोनाउंसिएशन डिफरेंट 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 आप देखते हैं अलग अलग किताबों में। तो यदि उनका स्पेलिंग यहाँ पर दे दिया जाता साथ साथ में कुछ शब्दों का तो आपको ये ईजी रहता। क्योंकि मैं बहुत बार ये भी देखता हूँ कि हिंदी के विद्यार्थियों को भी वो अंग्रेजी के शब्द कई बार ज़रूरत पड़ जाती है उनको। और इसके अलावा बहुत सारे ऐसे भी स्टूडेंट होते हैं, हम देखते हैं कि इस प्रकार की जो फैक्चुअल बुक है, चाहे वो हिस्ट्री, इंडियन हिस्ट्री को हो चाहे वर्ल्ड हिस्ट्री की, इंग्लिश में नहीं मिलती। तो इंग्लिश के भी बहुत स्टूडेंट, जैसे सैकड़ों विद्यार्थियों के मेरे पास कमेंट आते हैं कि इंग्लिश में ऐसी किताबें नहीं हैं, तो उनको जो बाइलिंगुअल हैं विद्यार्थी, जो हिंदी इंग्लिश दोनों समझ लेते हैं, वो कई बार इस प्रकार की किताब लेने की कोशिश करते हैं यदि उनको इंग्लिश में भी कुछ वर्डिंग मिल जाए। लेकिन ये कोई डील ब्रेकर चीज़ नहीं है, मैं सिर्फ एक इशारा कर रहा हूँ कि ये होता तो और भी अच्छा होता। इसके अलावा दूसरी मैं बात कहूँ कि मैप्स की कमी इसके अंदर खलती है। यदि कुछ ज़रूरी मैप्स इसके अंदर दे दिए जाते तो वो ज़्यादा बेटर रहता और उससे कुछ चीज़ें समझने में आसानी होती हैं, किताब भी थोड़ी अच्छी लगती है। फिर मैं बात करता हूँ कि ये जो किताब है ये मुख्य तौर पर रिकमेंड की जा सकती है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन वाले एग्जाम के लिए। यदि आप यूपीएससी के लिए इसको हिस्ट्री ऑप्शनल के लिए पढ़ना चाहें तो बिल्कुल रिकमेंड नहीं की जा सकती। ये सारे फैक्ट्स को कवर करती है, लेकिन वहाँ पर फैक्ट्स का उतना ज़्यादा कुछ रोल होता नहीं है। जैसे कि मैं फॉर एग्जांपल आपको मैं बताता हूँ कि जैसे पुनर्जागरण काल का टॉपिक है, अब पुनर्जागरण काल के टॉपिक के अंदर यदि आप आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि क्या क्या वास्तव में पुनर्जागरण हुआ था या नहीं हुआ था, कि आप क्या कह सकते हैं, इस प्रकार के क्वेश्चन उसमें पूछे जाते हैं। तो जैसे एनसीईआरटी में भी इस प्रकार के हिंट्स आपको मिल जाते हैं कि वो काल क्या उसमें इतने ज़्यादा परिवर्तन थे, क्या उससे पहले के काल में इतना खराब था या कुछ भी नहीं हुआ कि उसको हम अंधकार का काल कहें, तो उस प्रकार की चीज़ों को ये डील नहीं कर पाती है। या जैसे मैं इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन रेवोल्यूशन का बात करूँ, औद्योगिक क्रांति की, तो क्या उसमें वा, वाकई इतने परिवर्तन हुए, हाँ, क्या उसको क्रांति कहें इतने परिवर्तन हो गए थे, क्या वो लीनियर जो चेंजेज आ रहे थे वो नहीं थे, क्या क्या अचानक ही चेंज हो गया था। इस प्रकार की जो बातें होती हैं उस प्रकार की बातों को ये किताब अच्छे तरीके से डील नहीं कर पाती है, जैसे क्वेश्चन उसके लिए रिक्वायरमेंट होती है। हालांकि स्टेट में जो सिविल सर्विसेज के एग्जाम होते हैं उसमें बहुत ज़्यादा मैं कहूँगा कि इतना ज़्यादा घुमा फिरा कर या ऐसे नई प्रकार के क्वेश्चन नहीं पूछे जाते, लेकिन उसके लिए काम फिर भी चल सकता है। लेकिन फिर भी मैं कहूँगा कि खासतौर से शायद लेखक ने लिखी भी इसी हिसाब से है और मुझे देखने में भी यही लगा कि ये जो किताब है वो किताब मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन वाले एग्ज़ाम को डील करती है। जैसे कि पीजीटी का एग्ज़ाम है, सामान्य तौर पर लगभग सभी स्टेट में मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होता है। हालांकि हरियाणा में अभी उन्होंने जो उसका जो मेन एग्ज़ाम है वो डिस्क्रिप्टिव आंसर के लिए कर दिया है।
और इसके अलावा मैं कहूँगा कि जैसे राजस्थान के एग्जाम के लिए आप फर्स्ट ग्रेड के लिए और असिस्टेंट प्रोफेसर के एग्जाम के लिए इस बुक को पढ़ सकते हैं। DSSSB PGT में भी अब की बार जो सिलेबस आए आगे जब भर्ती आएगी उसके हिसाब से आप देख लेना, बहुत सारे टॉपिक्स को कवर कर लेगी मेरे हिसाब से, लेकिन कुछ रह जाते हैं। EMRS जैसे एग्जाम को ये कवर नहीं कर पाती है क्योंकि उसमें आपकी प्राचीन जो विश्व है उसके टॉपिक्स आते हैं शुरू में दो तीन, और उसके बाद में और भी जो मॉडर्न के भी एक आध टॉपिक्स हैं उसको कवर, मतलब वो 30-40% को ही कवर कर पाएगी। तो आपको देखना होगा कि आधुनिक विश्व इतिहास के जो ज़्यादा प्रचलित टॉपिक हैं वो 23 के 23 टॉपिक इन्होंने यहाँ पे दे रखे हैं। यदि आप दूसरे स्टेट से बिलोंग करते हैं, सेंटर की कोई वैकेंसी का फॉर्म भरते हैं, तो आपको ये देखना होगा इंडेक्स से मैच करके कि कितने टॉपिक्स आपके इस बुक से कवर होते हैं। क्या कोई दूसरी बुक्स ऐसी है, बुक बुक्स ऐसी हैं जो आपको ज़्यादा टॉपिक कवर करती हो, तो उसके हिसाब से आप डिसाइड कीजिएगा। लेकिन अभी के लिए जो असिस्टेंट प्रोफेसर के राजस्थान में कम से कम सिलेबस है, या मैं कहूँ कि जो पिछली बार का फर्स्ट ग्रेड का सिलेबस है, उसके अकॉर्डिंग इसको ज़्यादा लिखने का प्रयास किया गया है। और ये फैक्ट बेस्ड किताब है, फैक्ट्स को अच्छे तरीके से कवर करती है और फैक्ट्स का प्रेजेंटेशन अच्छा है, इसलिए आप इस प्रकार के एग्जाम के लिए इस किताब को पढ़ सकते हैं। तो ये मेरा रिव्यू था इस किताब के लिए। आपको कैसा लगा है कमेंट में ज़रूर बताएं। नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। हमारी एप्लीकेशन History 360 को आप डाउनलोड कर सकते हैं। धन्यवाद।